कैसे हैं आप सभी? I hope आप अच्छे होंगे। सो गाइस यहाँ पे जो है आज हम करने वाले हैं भाई ctet, ठीक है, ctet जो कि 7 जुलाई को आपका एग्ज़ाम्स है, है ना, हाल ही में आपका एग्ज़ाम्स होने वाला है डियर। सो तब तक हम बेहतरीन से बेहतरीन यहाँ पे प्रिपरेशन करेंगे। ओके डियर, तो भाई मैं आपको बता दूं कि हमारा जो है यहाँ पे ईवीएस के सेशन चल रहे हैं और हमने 20 सेशन कंप्लीट करा दिए हैं। और अगर हम सीडीपी की बात करें गाइज, तो सीडीपी में आपके जो है कल आ, जो है 40 वीडियो कंप्लीट हो चुके हैं। ओके भाई, 40 यानी कि 40, जी हाँ 40 में आपको यहाँ पे वीडियोस करा चुकी हूँ CDP paper first and paper second दोनों ही एग्जाम्स के लिए। ओके सो गाइस बेहतरीन से बेहतरीन ये हमारा सेशन होगा। और चलो फिर आगे बढ़ते हैं। देखो यहाँ पे जो है मैंने आपको ये 61 से और 75 तक के क्वेश्चंस तो कंप्लीट करा दिए। ओके, अब मैं आपको कराऊंगी 76 से और 90 तक के क्वेश्चंस को। ओके, चलो फिर हम आपका बिना टाइम वेस्ट किए आगे बढ़ते हैं और भाई हम जस्ट देखते हैं यहाँ पे। देखो हम यहाँ पे देखते हैं भाई, हाँ देखो 76 भाई 76 क्वेश्चन से हम जो है बिल्कुल कंटिन्यू रखेंगे। चलो गाइस देखो भाई हिंदी और इंग्लिश दोनों ही लैंग्वेज में आपके क्वेश्चंस होंगे। भाई क्वेश्चन देखो यहाँ पे आपके पेडागोगी के आएंगे, ठीक है, कंसेप्ट वाले जो क्वेश्चन होते हैं वो 1 से 50 तक के होते हैं आपके इसमें ईवीएस के पोर्शन में, लेकिन जो लास्ट होते हैं ना फिर आपके 60 से 50 तक के, वो फिर आपकी पेडालॉजी का पोर्शन होता है। तो ये पेडालॉजी वाला आपका पोर्शन यहाँ पे स्टार्ट होता है। चलो तो आज हम जो है ईवीएस ईवीएस pedagogy के एमसीक्यूज देखेंगे। इसमें भाई क्वेश्चन फर्स्ट है कि शिक्षिका ने अपने विद्यार्थियों को भोजन के रूप में ग्रहण किए जाने वाले पौधे के विभिन्न भागों जैसे कि जड़, तना एवं पुष्पों के नाम जानने के लिए अपने परिवार के सदस्यों से परामर्श करने के लिए कहा, तो इस क्रियाकलाप की अभिकल्पना की गई है। भाई देखो एक टीचर से और अपने स्टूडेंट्स को भोजन के रूप में ग्रहण किए जाने वाले पेड़ पौधे विभिन्न इसके बारे में बता रहे हैं कि भाई जड़, तना एवं पुष्प के नाम जानने के लिए अपने परिवार के सदस्यों से परामर्श करने के लिए कह रही है ये टीचर्स अपने बच्चों को। तो ये किस प्रकार की क्रिया कलाप यहाँ पे ठीक है कर रही है अपने बच्चों के लिए, अनुभावात्मक सीखने को प्रोत्साहित करने के लिए या फिर भोजन से संबंधित संप्रतियों के सीखने को प्रोत्साहित करने के लिए या फिर पाठ को अधिक आनंददायी और रुचिपूर्ण बनाने के लिए या फिर विद्यार्थियों को भोजन के विषय में खुले मन से खोज करने के लिए अनुमति देना। सो डियर गाइस अगर हम बात करें इस क्वेश्चंस की, भाई देखो क्वेश्चन बेहतरीन है यहाँ पे, क्योंकि आप जो खाते हो अपने घर पे क्या जड़ खाते हैं, तना खाते हैं, पुष्प खाते हैं। देखो जड़, ठीक है, तना क्या खाते हैं भाई, आलू, आलू क्या है, एक तना ही तो है, क्या है आलू, आलू क्या है, एक तना है भाई। गाजर खा रहे हैं, मूली खा रहे हैं, क्या है वो, एक जड़ ही तो है। तो आप खाते हैं तो आप अपनी फैमिली वालों से, ठीक है, आप उसमें जो है उनसे बातचीत करेंगे, है ना, और आप उनसे पूछेंगे कि मम्मा ये क्या है, हम क्या खाते हैं, तो वो भाई आपके पेरेंट्स जो है एजुकेटेड होंगे तो बताएंगे बच्चा ये हम तना खा रहे हैं, ये हम जड़ खा रहे हैं, क्योंकि ये जहाँ पे उगाई जाते हैं ये जड़ से निकलती है, ठीक है, और भाई ये क्या है, ये तने पे लगता है। तो इस तरीके की जो एक्टिविटीज़ होगी वो क्या होगी, वो अनुभावात्मक सीखने को प्रोत्साहित करने के लिए मोटिवेट करेगी। ओके, तो यहाँ पे इसलिए हमारा ए ऑप्शन जो होगा राइट होगा, ठीक है। बेहतरीन क्वेश्चन था, और वैसे भी अगर आपको जो है हम नहीं बताते तो भी आप ऑप्शंस के थ्रू उसको चूज़ कर सकते थे, क्योंकि हमें पॉजिटिव टू पॉजिटिव ही ऑप्शन चूज़ करना होता है। ओके, चलो, दृष्टिबाधित विद्यार्थियों को पर्यावरण अध्ययन पढ़ाने के लिए इनमें से कौन सी युक्ति सर्वाधिक उपयुक्त है? कक्षा में मिश्रित सहपाठी समूह बनाएं, किसी कार्य को पूरा करने के लिए अधिक समय दें, किसी भी कार्य को भागों में बांटें और प्रत्येक भाग को अलग पढ़ाएं, या फिर स्पर्शी शिक्षण अधिगम सामग्री का अधिक क्या करें, उपयोग करें। इस तरीके से डियर गाइस यहाँ पे दृष्टिबाधित विद्यार्थी है और ये पर्यावरण अध्ययन पढ़ाने के लिए इनमें से कौन सी युक्ति सर्वाधिक होगी? भाई देखो आपके स्कूल्स में कुछ बच्चे क्या है दृष्टि बाधित है, कुछ श्रवण बाधित है, कुछ विकलांग है पैर से, ठीक है। तो भाई देखो इस तरीके से यहाँ पे ये जो स्टूडेंट्स हैं इन्हें पढ़ाने के लिए आप सबसे बेस्ट क्या करेंगे? तो दृष्टिबाधित विद्यार्थी, पहले तो समझो दृष्टिबाधित क्या होता है। दृष्टिबाधित विद्यार्थी वे होते हैं जो कि आंखों से देख नहीं सकते। क्या भाई, जो कि आंखों से देख नहीं सकते। अब जब ये बच्चा आंखों से देख नहीं सकता तो आप फिर इन्हें अच्छी तरीके से कैसे पढ़ाएंगे? आप कक्षा में मिश्रित सहपाठी समूह बना के पढ़ाएंगे, या फिर किसी कार्य को पूरा करने के लिए अधिक समय देंगे, या फिर किसी कार्य को भागों में बांटे और प्रत्येक भाग को अलग पढ़ाएंगे? बताओ भाई। तो मैं अगर बताऊँ आपको यहाँ पे गाइस सेवेंटी सेवन का हमारा करेक्ट आंसर क्या होगा। देखो यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे होगा कि स्पर्शी शिक्षण अधिगम सामग्री का अधिक से अधिक यूज़ करेंगे। देखो भाई आप किसी कार्य को छोटे भाग में बांट दो, वो कर दो, लेकिन जब वो देख ही नहीं पा रहा है, उसे दिखाई नहीं दे रहा है, तो फिर आप चाहे कितने भी छोटे पार्ट्स में बांट दो, एक एक पार्ट्स में बांट दो, कितने भी छोटे जो है पार्ट्स में उन्हें बांट लो, जब बच्चे को दिख ही नहीं रहा है तो फिर आप कैसे उन्हें पढ़ा सकते हैं? भाई देखो जो दृष्टिबाधित बच्चा है उसके लिए आप ब्रेल लिपि का यूज़ कराइए। किसका? ब्रेल लिपि का यूज़ कराइए। उसमें मोटे मोटे अक्षर लिखे होते हैं और बच्चा स्पर्शी के माध्यम से शिक्षण अधिगम सामग्री का अधिक यूज़ कराइए आप, तो बच्चा अच्छे से सीखेगा, ठीक है। वो अपने हाथों से ऐसे स्पर्श करेगा और फील करेगा और फिर यहाँ पे पढ़ेगा कि हाँ भाई यहाँ पे ये है और ये मेरे को पढ़ना है, ठीक है। इस तरीके से आपको ब्रेल लिपि के माध्यम से बच्चे को पढ़ाना है। नेक्स्ट है पर्यावरण अध्ययन का शिक्षण करते हुए पाठ का वह उपयुक्त स्तर जिस पर विद्यार्थियों का आकलन किया जाना चाहिए वह है पाठ के अंत में, पाठ के आरंभ में जब विद्यार्थी आकलन के लिए प्रस्तुत हो या फिर शिक्षण अधिगम के दौरान। तो पर्यावरण अध्ययन का शिक्षण करते हुए पाठ का वह उपयुक्त स्तर जिस पर विद्यार्थियों का आकलन किया जाना चाहिए तो वह क्या है भाई, ठीक है, हमें बताना है कि वह है क्या। तो देखो भाई पाठ के अंत में नहीं, ठीक है, फिर पाठ के आरंभ में नहीं, जब विद्यार्थी आकलन के लिए प्रस्तुत हो नहीं, बल्कि शिक्षण अधिगम के दौरान, बिल्कुल जब आपकी यहाँ पे टीचिंग लर्निंग चली हुई है, स्टार्ट है, ठीक है, तो जस्ट टू आपको उसी के, ठीक है, जस्ट टू आपको उसी दौरान बच्चे को सारी चीज़ें क्लियर करनी चाहिए। ये नहीं कि हाँ भाई मैंने आपको लेसन पढ़ा दिया, मैं बाद में बताऊंगी, बस आपको कुछ समझ में आया नहीं आया, मुझे कोई मतलब नहीं है, ठीक है, मैं बाद में बताऊंगी। या फिर आप क्या कहोगी, मैं पाठ के आरंभ में ही पहले ही बता देती हूँ आपको, ठीक है। भाई देखो मैंने पहले ही समझा दिया, बाद में आपको समझ में आए नहीं आए मुझे नहीं पता, लेकिन नहीं भाई शिक्षण अधिगम जैसे जैसे जो जो भी आप पढ़ा रहे हैं तो उसके ही थ्रू आपको, ठीक है, बताने होगी हर एक पॉइंट्स को। चलो गाइज आगे फिर नेक्स्ट क्वेश्चन भाई, क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है गाइज। आपको अपने विद्यार्थियों की पर्यावरण अध्ययन परियोजना का आकलन करना है और उन्हें शीघ्र प्रतिपुष्टि फीडबैक देना है, तो आप आकलन के किस साधन का चुनाव करेंगे? अवलोकन का, क्रम निर्धारण मापनी का, जांच सूची का, फिर सहपाठी आकलन का। तो भाई आपको अपने विद्यार्थियों के पर्यावरण अध्ययन परियोजना का आकलन करना है और उन्हें शीघ्र प्रतिपुष्टि फीडबैक भी देना है, तो आप आकलन के लिए किस साधन का चुनाव करेंगे? सो सेवेंटी नाइन का अगर हम यहाँ पे बात करें राइट आंसर क्या होगा भाई? देखो सबसे बेस्ट होगा क्या? जांच सूची। क्या होगा सबसे बेस्ट ऑप्शन होगा? जांच सूची, ठीक है। चलो नेक्स्ट है, नेक्स्ट भाई क्वेश्चन है कि पर्यावरण अध्ययन में सीखने का आकलन करने का उद्देश्य है कि शिक्षक विद्यार्थियों को उपलब्धियों के विषय में जानकारी एकत्र करे। यह मूल्यांकन की अपेक्षा शिक्षण का एक क्या है, मार्ग है, या फिर यह विद्यार्थियों द्वारा नवीन नया ज्ञान में दक्षता प्राप्त करने की प्रगति के विषय में प्रतिपुष्टि देता है, या फिर यह विद्यार्थियों के सीखने के बारे में सूचना देता है जिससे अगले चरण के लिए उन्हें सहारा दिया जा सके। इस तरीके से भाई बताना है कि पर्यावरण अध्ययन में सीखने का आकलन करने का क्या मेन रीज़न है, क्या उद्देश्य है। ओके, तो भाई मेन इनका उद्देश्य क्या है, देखो यहाँ पे अगर हम बात करें मेन उद्देश्य की तो वो ये है कि टीचर विद्यार्थियों को उपलब्धियों के विषय में जानकारी क्या करे, एकत्र करे, ठीक है। भाई ये जो है अपेक्षा शिक्षण का एक मार्ग ही नहीं है, है ना। और भाई इससे जो है बच्चों में नवीन नया ज्ञान में दक्षता प्राप्त करने की प्रगति के विषय में प्रतिपुष्टि होगी नहीं भाई, ठीक है। यहाँ पे हमें बताना है कि सीखने का आकलन किस तरीके से बेस्ट टू बेस्ट होगा। ओके, तो यहाँ पे हमारा ए ऑप्शन क्या होगा, राइट होगा। आगे डियर गाइस नेक्स्ट, लोकेश भूमि भरण और उसके प्रभाव के विषय पर, ठीक है, बात कर रहे थे। उन्होंने छात्रों को समीपवर्ती भूमि भरण क्षेत्र पर जाने के लिए कहा तथा उसके विवरण केस स्टडी तैयार करने के लिए भी कहा। तो यह क्रियाकलाप महत्वपूर्ण है क्योंकि यह विद्यार्थियों को कारण प्रभाव संबंध खोजने में हेल्प करता है। यह विद्यार्थियों के एक क्षेत्र के भूभरण क्षेत्र को जानने में सहायक है। यह छात्रों की कक्षा से बाहर जाने में आनंद देने में सहायक है। या फिर यह छात्रों को समस्या के विश्लेषण तथा उसके हल के विषय में सोचने में क्या है, सहायक है। इस तरीके से भाई लोकेश भूमि भरण और उसके प्रभाव के विषय पर बात कर रहे हैं, तो यहाँ पे क्या क्रियाकलाप इंपॉर्टेंट होगी, बस ये बताना है, ठीक है। गाइस 81 की अगर हम बात करें राइट आंसर होगा भाई देखो यहाँ सी ऑप्शन ये है, छात्रों के कक्षा से बाहर जाने में आनंद देने में क्या है, सहायक है, ठीक, सहायक क्या है, सहायक है। ओके भाई हम जो है भूमि भरण और उसके प्रभाव के विषय पर चर्चा कर रहे हैं, है ना। तो भाई हम कैसे स्टडी करेंगे, कैसे हमें सीखना होगा, किस तरीके से रुचि जो है लेंगे बच्चे और किस तरीके से आनंदित होंगे, तो कक्षा से बाहर जाके भी आप जो है चीज़ों को कनेक्टेड कर सकते हैं, सीख सकते हैं, ठीक है, इसके माध्यम से। ओ सॉरी, ओ सॉरी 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 भाई, यहाँ पे देखो, यहाँ पे तो आपके ऑप्शंस ये हैं। ए भाई एक मिनट एक मिनट रुको, देखो, हाँ चलो यहाँ पे देखो भाई, देखो यहाँ पे होगा आपका जो है सी ऑप्शन। देखो भाई आपका सी ऑप्शन, सॉरी इसके लिए गाइस, देखो यहाँ पे थर्ड और फोर, ठीक है, थर्ड और फोर ऑप्शन राइट होगा, बिल्कुल ये सही है और फोर भी सही है, ठीक है। यह छात्रों को समस्या के विश्लेषण तथा उसके हल के विषय में सोचने में क्या करेगा, हेल्प करेगा। भाई थर्ड और फोर दोनों ऑप्शंस क्या है, राइट है। देखो ये थोड़ा मैं कंफ्यूजन थी, मुझे नहीं पता था कि नीचे ऑप्शंस भी है, क्योंकि आ, देखो pdf थोड़ा आपकी इधर थी ना ये, ओके। तो भाई यहाँ पे जो है सी ऑप्शन राइट होगा, इसके लिए so sorry dear guys, okay. चलो आगे बढ़ते हैं। विद्यार्थियों को पर्यावरण समस्याओं तथा उनके समाधान संबंधित मॉडल बनाने और राष्ट्रीय प्रदर्शनी में भाग लेने के लिए कहा जाता है, तो यह विद्यार्थियों को संलग्न रखने का अच्छा तरीका है, क्योंकि विद्यार्थी मॉडल बनाने में व्यस्त और संलग्न रहेंगे। मॉडल बनाने में कीमती सामान खरीदने में आनंद मिलता है, या फिर मॉडल बनाने से विद्यार्थियों में सृजनशीलता और समालोचनात्मकता सोच का डेवलप होता है, या फिर मॉडल निर्माण से कक्षा की नीरसता भंग होती है। तो भाई अगर बात करें कि हम विद्यार्थियों को पर्यावरण समस्याओं और उनके समाधान संबंधित मॉडल बनाने और राष्ट्रीय प्रदर्शनी में भाग लेने के लिए कहा जाता है, तो यह विद्यार्थियों को संलग्न रखने का अच्छा तरीका है। क्यों, क्या रीज़न है? क्या आप इससे बच्चों को व्यस्त रखेंगे? बिल्कुल भी नहीं, गलत बात है। क्या है? बिल्कुल भी नहीं, गलत बात है, ठीक है। क्या आप इससे बच्चों को कीमती सामान खरीदने में आनंद मिलता है? नहीं, बिल्कुल भी पॉजिटिव पॉइंट्स नहीं है। क्या इससे बच्चों में नीरसता भंग होती है? बिल्कुल भी सही पॉइंट्स नहीं है, बल्कि मॉडल बनाने से विद्यार्थियों में सृजनशीलता और समालोचनात्मक सोच का सोच का क्या होता है, डेवलप होता है, ठीक है। इस तरीके से गाइज यहाँ पे हमारा क्या होगा, ये सी ऑप्शन करेक्ट होगा, सी ऑप्शन राइट होगा। पर्यावरण अध्ययन की शिक्षिका है भाई, देखो पर्यावरण अध्ययन की शिक्षिका निम्नलिखित में से कौन से क्रियाकलाप का अपने विद्यार्थियों में प्रक्रिया कौशल विकसित करने के लिए उपयोग कर सकती है? नृत्य करना, बागवानी करना, वाचन या फिर गायन। तो ईवीएस की शिक्षिका इनमें से कौन सी क्रियाकलाप का अपने विद्यार्थियों में प्रक्रिया कौशल डेवलप करने के लिए उपयोग कर सकती है भाई? 83 का करेक्ट आंसर क्या होगा यहाँ पे? बागवानी करना। क्या करना? बागवानी करना, ठीक है। बी ऑप्शन क्या होगा हमारा, बेस्ट होगा। आगे, बगीचे में दो बर्तनों के बीन के बीज बोए गए। अध्यापक ने राधा को एक बर्तन को छाया में और दूसरा सूर्य के प्रकाश में रखने के लिए कहा, तो राधा को प्रतिदिन के अवलोकन का रिकॉर्ड रखने को कहा। इससे राधा को सहायता मिलेगी। आत्मविश्वास बढ़ाने में, अवलोकन कौशल विकसित करने में, संपत्तियों की प्रस्तुति में या फिर यहाँ पे समयबद्धता और अनुशासन में। गाइस यहाँ पे देखो बगीचे में दो बर्तन हैं, इसमें बीन के बीज बोए गए हैं, ओके। और फिर अध्यापक ने राधा को एक बर्तन को छाया में और दूसरे को सूर्य के धूप में, ठीक है, प्रकाश में रखने के लिए कहा। तो राधा को प्रतिदिन के अवलोकन का रिकॉर्ड रखने को भी कहा कि क्या होता है, क्या एक्टिविटीज़ है ना, किस तरीके का क्या क्या यहाँ पे क्या क्या होता है, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है और पूरा रिकॉर्ड करना है चीज़ों को।
तो भाई इसमें राइट आंसर होगा देखो यहाँ पे बी ऑप्शन, अवलोकन कौशल विकसित करने में। क्या? अवलोकन कौशल विकसित करने में, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट, एक पर्यावरण अध्यापक अपने विद्यार्थियों को एक पर्यावरण संरक्षक कैसे बना सकता है? सर्वश्रेष्ठ संभावना चुनिए। उन्हीं वस्तुओं के पुनः उपयोग पुनःचक्रण में लाने को कहना, या फिर यहाँ पे उन्हें नए संसाधन विकसित करने को कहना, उन्हें अपने इलाके के एक पेड़ पौधों के देखभाल करता बनाकर, या फिर उन्हें प्रकृति को हानि न पहुंचाने के लिए कहना। तो एक पर्यावरण अध्यापक अपने विद्यार्थियों को एक पर्यावरण संरक्षक कैसे बना सकता है? तो सर्वश्रेष्ठ संभावना क्या है, तो भाई उसे चूज़ करना है, ठीक है। तो भाई देखो हमें सर्वश्रेष्ठ बतानी है, जो सबसे बेस्ट होगा, जो पूरे वन हंड्रेड रखेगा अपने आप में ऑप्शंस, ठीक है। होगा कि उन्हें अपने इलाके के एक पेड़ पौधे का देखभाल करता बनाकर, ठीक है। आप इस तरीके से, इस माध्यम से आप जो है यहाँ पे पर्यावरण संरक्षण यानी कि पेड़ पौधे का कैसे बचाव होना चाहिए, उन्हें काटने नहीं चाहिए इतने, ठीक है। तो किस तरीके से भाई आप खुद से ही अपने घर पर पेड़ पौधे लगाइए तो आप खुद ही उसका संरक्षण कीजिए, आपको खुद ब खुद पता चल जाएगा। विद्यार्थियों को पौधे एवं वृक्षों के प्रति संवेदनशील बनाने के लिए इनमें से कौन सी सर्वाधिक उपयुक्त नीति है? लकड़ी के लट्ठों के गोदाम का भ्रमण करना, वनों को काटने से बचाने के लिए पोस्टर बनाना, वनों के संरक्षण पर नाटक करना, या फिर एक पेड़ को अपनाना तथा उसकी देखभाल करना। ए ऑप्शन है, बी है, सी है और डी है। इस तरीके से भाई यहाँ पे देखो, अगर मैं आपको करेक्ट आंसर्स बताऊँ तो पहले तो मैं आपको करेक्ट आंसर्स ही बता दे रही हूँ। यहाँ पे होगा ए ऑप्शन, ठीक है, ए सी और डी राइट है, ए सी और डी राइट है, ए सी है, डी है और सी है और डी है। देखो लकड़ी के लट्ठों के गोदाम का भ्रमण करना, ओके, वनों के संरक्षण पर नाटक करना, एक पेड़ को अपनाना तथा उसकी देखभाल करना, बिल्कुल ए सी और डी, ये ऑप्शंस बिल्कुल बेस्ट। लेकिन वनों को काटने से बचाने के लिए पोस्टर बनाना, भाई वनों को काटने से बचाने के लिए पोस्टर बनाना ये इसकी ज़रूरत नहीं है, ठीक है। इस तरीके से नहीं बेस्ट होगा। सो बेस्ट यहाँ पे क्या होगा, जैसे मैंने आपको बताया, सो गाइज ऐसे ही होगा यहाँ पे ए सी और डी यहाँ पे ऑप्शन राइट होगा। चलो आगे, एक ईवीएस के शिक्षक के लिए विद्यार्थी के ईवीएस के ज्ञान का मूल्यांकन करने हेतु इनमें से कौन सी पद्धति सही है? मानकीकृत टेस्ट जो राष्ट्रीय मानकों को बनाए रखने के लिए उपयुक्त हो, शिक्षक द्वारा बनाए उपकरण जो शिक्षक की अपनी शिक्षण के अनुकूल हो, परीक्षा विभागों द्वारा विकसित किए हुए सर्वसामान्य टेस्ट हो, या फिर शिक्षक के द्वारा बनाए उपकरण जो उसके विद्यार्थियों, उसकी शिक्षक प्रणाली तथा स्थानीय प्रसंगों के क्या हो अनुकूल हो। इस तरीके से एक ईवीएस के शिक्षक के लिए विद्यार्थी के ईवीएस के ज्ञान का मूल्यांकन करने हेतु इनमें से कौन सी पद्धति बेस्ट होगी? तो भाई यहाँ पे देखो राइट होगा क्या, यहाँ पे राइट होगा गाइज डी ऑप्शंस, ओके। शिक्षक द्वारा बनाए उपकरण जो उसके विद्यार्थी और उसकी शिक्षण प्रणाली और उसके स्थानीय प्रसंगों के क्या हो अनुकूल है। बिल्कुल आप इस तरीके का डाटा उसको यूज़ कराइए, इस तरीके से पढ़ाइए जो उसकी रियल लाइफ से जुड़ते हुए हो और जो विद कनेक्टेड अपनी लाइफ में करता हुआ हो, ठीक है। आदर्श रूप से इनमें से कौन सा विकल्प विद्यार्थियों द्वारा किए गए क्रियाकलापों के पश्चात उनके सीखने को दृढ़ करने के लिए होना चाहिए? घर पर किए गए क्रियाकलाप, शिक्षक द्वारा क्रियाकलापों का स्पष्टीकरण, कक्षा में आपसी विचार विमर्श या फिर ईवीएस की कॉपी में रिकॉर्ड बनाए रखना। तो भाई आदर्श रूप से इनमें से कौन सा विकल्प विद्यार्थियों द्वारा किए गए क्रियाकलापों के पश्चात उनके सीखने को दृढ़ करने के लिए होना चाहिए, यानी कि उन्हें स्ट्रॉन्ग बनाना, मजबूत बनाना कि भाई जो भी सीखा है अच्छा सीखो, ठीक है। वो कैसे सीखेगा? वो सीखेगा जब कक्षा में आपसे विचार विमर्श करेगा ना बच्चों के साथ में। देखो घर पर क्रियाकलाप कर लो, ठीक है, भाई शिक्षक का स्पष्टीकरण ले लो, कॉपी रिकॉर्ड कर लो, नहीं बल्कि कक्षा में जो है उसकी आपसे क्या विचार, जब बच्चों के साथ में विचार विमर्श करेगा, संप्रेक्षण करेगा तो बेस्ट टू बेस्ट यहाँ पे सीखेगा। ओके, चलो नेक्स्ट, इनमें से किसका उपयोग ईवीएस के शिक्षकों के द्वारा अपने विद्यार्थियों के प्रमाणिक सीखने की क्षमता का आकलन करने के लिए होगा? तिमाही टेस्ट, दत्त कार्य की नोटबुक, पोर्टफोलियो या फिर कक्षा में व्यवहार। तो इनमें से किसका उपयोग ईवीएस के शिक्षकों के द्वारा अपने विद्यार्थियों के प्रमाणिक सीखने की क्षमता का आकलन करने के लिए होगा भाई? तो देखो ऑप्शन सबसे बेस्ट है भाई, जिस ऑप्शन में पोर्टफोलियो होगा ना तो वो ऑप्शन तो आपको कहीं नहीं जाएगा। ओके, हम चीज़ें कैसे बनाते हैं पढ़ाने में निम्नलिखित में से कौन सी युक्ति अथवा स्रोत सबसे अधिक उपयुक्त है? किसी ऐतिहासिक भवन का भ्रमण करना और उसके निर्माण सामग्री का निर्माण नमूने को पहचानना, किसी क्षेत्र के लोगों द्वारा सिर पर धारण करने वाले पहनावे पर चर्चा करना, संदर्भ पुस्तकों से विभिन्न प्रकार के बर्तनों के विषय में अनुदेशन या फिर खेती से संबंधित विभिन्न प्रकार के औजारों की आकृति और चित्रों को विद्यार्थियों के साथ क्या करना, साझा करना। इस तरीके से आपके सामने यहाँ पे क्वेश्चन है कि हम चीज़ें कैसे बनाते हैं, वो पढ़ाने के लिए इनमें से कौन सी युक्ति अथवा स्रोत सबसे अधिक उपयुक्त होगी, ठीक है। तो वो होगी देखो भाई कि किसी ऐतिहासिक भवन का भ्रमण करना और उसके निर्माण सामग्री हेतु निर्माण नमूनों को पहचानना। ओके, हम चीज़ें कैसे बनाते हैं, मान लीजिए हम कुल्हाड़ी बना रहे हैं, है ना, खाट कैसे बुनी जाती है, कुल्हाड़ी कैसे बनती है, है ना, हंसिया कैसे बनती है, तो इन सब जानने के लिए आप थोड़ा ऐतिहासिक भ्रमण कीजिए और फिर उसकी सामग्री कैसे क्या क्या सामग्री यूज़ की जाती है, है ना, उन नमूनों को पहचानिए। वो यहाँ पे क्या होगा, बेस्ट टू बेस्ट होगा। सो गाइज यहाँ पे ये हमारे नाइन्टी क्वेश्चन कंप्लीट होते हैं आपके ईवीएस के। I hope आपको ये सेशन अच्छा भी लगा होगा। अच्छा, आप फटाफट ये बता दीजिए कि आपको ये सेशन यहाँ पे कैसा लगा है और जो हमने पढ़ाया है समझाया है वो आपको समझ में आया कि नहीं आया, बस हमें ये बता दीजिए, क्योंकि मैं आपकी बिल्कुल रियल लाइफ से जोड़ते हुए आपको चीज़ों को कनेक्टेड कराती हूँ। देखो किताबी बुक से हट के हम जो है बिल्कुल सिंपली लैंग्वेज में चीज़ों को सीखते हैं, ठीक है। सो गाइज अगर सेशन अच्छा लगा है तो फटाफट वीडियो को लाइक और शेयर और हाँ सभी जो है थम्सअप कीजिए और शेयर कीजिए और हाँ चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना अगर आपको हमारी इतनी बेस्ट टू बेस्ट वीडियोज़ देखनी है तो उसके लिए। ओके गाइज, तो चलो फिर भाई अब मिलते हैं हम नेक्स्ट सेशन में और तब तक के लिए so thanks for watching, keep study and bye bye, take care.